Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए आज का जो वीडियो है Fruit plant पर है कि कैसे गमले में जो आंवले के पौधे को आप लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लगा सकते हैं। देखिए वीडियो में थोड़ी लाइट्स कम होंगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा आजकल मौसम ख़राब चल रहा है, तो बारिश भी हो रही है। तो प्लांट्स मैंने अभी परचेज़ किए थे, उसका वीडियो भी आपके साथ शेयर किया था कहाँ से परचेज़ किया। प्लांट काफ़ी अच्छे मुझे मिले, तो मौसम अच्छा है और प्लांट्स के लिए तो काफ़ी अच्छा है ये कि इस समय लगाने के लिए। तो गमले में आंवले का पौधा कैसे लगा जा, लगाया जाता है वो वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। सॉइल प्रिपरेशन कैसे करें, fertilizer कैसे ले, पॉट का साइज़ कैसे ले, सभी कुछ और छोटी छोटी सी टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आपका प्लांट ख़राब नहीं हो। इन सारी चीज़ों का भी आप ध्यान रखेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेंगे। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए कि मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें भी साथ में आपके साथ शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने पॉट का जो है सिलेक्शन किया है और ये 24 इंच के लगभग जो मेरा पॉट है और इसी तरीके के सारे पॉट्स देखिए आप सामने देख रहे हैं जो मैंने इसी में अपने सारे Fruit प्लांट्स ग्रो किए हुए हैं। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो बार बार मुझे रिपोर्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे रिसेंटली पाँच से छः साल बाद मैंने अपने आम के पौधे की रिपोर्टिंग की है। तो इसमें जो मैं अपने आंवले के पौधे को लगाऊंगी, मिट्टी मैंने देखिए जैसे प्रिपेयर की हुई है, इसका मैं आपको रेशो बता दूं क्योंकि जब भी मुझे कोई Fruit plant लगाने होते हैं, मैं ज़्यादा होते हैं तो मैं सारी सॉइल प्रिपरेशन एक करके और फिर उसके बाद पॉट रेडी कर लेती हूँ। देखिए जब भी सबसे पहला तो एक है कि Fruit plant कोई भी लगा रहे हैं उसके ख़राब होने का सबसे पहले कारण होता है कि आपका पॉट का जो ड्रेनेज सिस्टम सही नहीं होता। तो आप जब भी पॉट इस तरीके का ले रहे हैं तो नीचे की जो मैंने कई सारे वीडियो में देखी, स्पेशल वीडियोस भी इस पर बनाए हुए हैं और साथ ही हर वीडियो में मैं शेयर भी करती हूँ। तो मैंने इसमें देखिए थोड़ी मिट्टी भर दी है। तो यहाँ जो नीचे का जो एरिया जो हमारा है बॉटम है, उसमें आपको छः से सात होल करने हैं। ये नहीं कि आपको सिर्फ दो होल जैसे गमलों में आते हैं वो नहीं, आपको ज़्यादा होल करने हैं। अगर आपने ज़्यादा होल किए तो आपके पॉट में कभी भी कितनी बारिश हो जाए, चाहे आप पॉट में पानी डालें, कभी भी पानी नहीं रुकेगा। अगर पॉट में पानी नहीं रुकेगा तो आपका पॉट कभी ख़राब नहीं होगा, आपका प्लांट हमेशा सेफ रहेगा। तो सबसे पहला काम तो हमें यही करना है कि इस तरीके से एक, हमें लेयर जो है नीचे इसके में होल कर देने हैं और उसके बाद उसको कवर करने के लिए इस तरह जो ठिकरी होती है उनको ले लीजिए। होल को बंद आप उसके ऊपर रखेंगे। उसके बाद आपको क्या काम करना है कि एक से एक इंच की लेयर, अगर आपके पास ये ठिकरी ज़्यादा है तो नीचे के जगह पर आप इस तरीके की ठिकरी की लेयर लगा दें। इससे क्या होता है, एक तो ये जो ठंडी होती हैं, गर्मियों का टाइम आता है तो कूलिंग का काम भी करती हैं और साथ ही साथ हमारे ड्रेनेज जो होल होते हैं वो बंद नहीं होते और ड्रेनेज सिस्टम बहुत बेस्ट बना रहता है। हर वीडियो में मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, इस काम को आप ज़रूर करिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है। इससे आपका जो Fruit plant है पूरी तरह से सेफ रहता है।
देखिए फ्रेंड्स, Fruit plant के लिए मिट्टी कैसे रेडी की जाती है उसका वीडियो भी मैंने शेयर किए हुए हैं। ये मेरी मिट्टी देखिए, मेरे पास टेरेस गार्डनिंग है और काफ़ी हम लोग जैसे फ्लैट होते हैं, हाइट पर होते हैं, तो वह मिट्टी का लाना पॉसिबल नहीं होता इतना ज़्यादा। शुरू में हमने गार्डनिंग की है मिट्टी में, बट उसके बाद अब पॉसिबिलिटी नहीं है। तो मैं मैक्सिमम या तो कोकोपीट का इस्तेमाल करती हूँ या फिर जो मेरी कचरे से मैंने बहुत सारे वीडियो में शेयर किया हुआ है कि जो कचरे से एक साल के बाद जो मेरी मिट्टी रेडी होती है आजकल मैं उसमें लगाती हूँ। तो ये मेरी जो मिट्टी है इसमें मैक्सिमम जो है मेरे आ, मैंने कोकोपीट का यूज़ किया हुआ है। तो देखिए, जो अगर आपके पास नहीं है कोकोपीट तो आपको क्या रखना है, फिफ्टी परसेंट आप जो है मिट्टी लीजिए आप, जो भी आपकी अच्छी गार्डन सॉइल होती है, और उसके अंदर थर्टी परसेंट का रेशो हमें fertilizer का रखना है और ट्वेंटी परसेंट जो सैंड आती है उसको मिलाना Fruit plant के लिए बहुत कंपलसरी है। ये रेशो आप रख सकते हैं। अगर आप कोकोपीट करते हैं तो आप चाहें तो पूरी, मैं देखिए जैसे कोकोपीट में भी मैंने बहुत सारे प्लांट लगाए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। कोकोपीट का जो रेशो वो भी आप फिफ्टी परसेंट रख लीजिए, थर्टी परसेंट आप गार्डन सॉइल और उसमें थोड़ी सी जो बजरी होती है उससे मिक्स कर दीजिए, तो वो भी आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप कोई सी भी, जैसे कि मैंने इसके अंदर जो है, अगर मैं ये कहूँ कि फिफ्टी परसेंट का जो मैंने मिट्टी, जो इसमें मिट्टी मैंने एक तरह से अगर कहूँ रखी है, तो उसमें मेरे पूरी तरह से मिट्टी जो कोकोपीट है कुछ मात्रा में, यानी कि मेरे पास अगर सॉइल होती है तो मैं उसमें ऐड कर देती हूँ। जैसे क्योंकि हम गमले हमेशा चेंज करते हैं या टूट फूट होती रहती है तो जो निकलती है उसको मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ। तो आप जैसे भी चाहें आप अपने इस्तेमाल इसे कर सकते हैं, क्योंकि देखिए बड़े शहरों में जो मिट्टी लेकर आते हैं वो बिल्कुल अच्छी नहीं होती है। अगर आपको खेत की मिट्टी मिलती है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए, उससे आपको बेटर रिजल्ट मिलेंगे। हमारे यहाँ देखिए जो भी पार्क वगैरह में मिट्टी होती है बाहर से आके डाली जाती है तो मिट्टी अच्छी नहीं होती है। बहुत सारे लोगों के, जैसे कि मेरे पास अक्सर कमेंट्स आते हैं कि उनके पौधे ख़राब हो जाते हैं, तो वो पौधे ख़राब होने का एक कारण है, क्योंकि मैंने भी देखा है कई बार मैं थोड़ी बहुत मिट्टी मंगवा लेती हूँ, उनका स्तर बड़ा ख़राब होता है, वो अजीब सी मिट्टी नीचे की होती है, वो बिल्कुल फर्टाइल नहीं होती। तो आप अपनी मिट्टी को इस तरीके से फर्टाइल कर सकते हैं। इसमें fertilizer जो ऐड करेंगे वो मैं शेयर करती हूँ आपके साथ। थर्टी परसेंट के रेशो में जो fertilizer में मैंने लिया है वो मैंने काउडंग मैन्योर लिया है। आप अपना थोड़ा सा पॉट के साइज़ के हिसाब से भी लें और थोड़ी सी अच्छी मात्रा में ही इसका इस्तेमाल करें। और दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये फुली डिकम्पोज होनी चाहिए। अगर ये कच्ची खाद हुई तो प्लांट हमारा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि न्यू प्लांट हम लगा रहे हैं। वैसे भी कभी भी इसका कच्ची का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप चाहें तो इसकी जगह वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो है मैंने सीवीड लिया है, इसका इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए। बहुत सारे बेनिफिट्स आपको Fruit plant में सभी पौधों में मिलते हैं। और नीम खली का इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिए, दो से ढाई मुट्ठी अपनी मिट्टी के अंदर इसे मिक्स कीजिए। इसका सबसे बेस्ट बेनिफिट होता है कि निमेटोड्स की प्रॉब्लम नहीं होती है। और देखिए जो मैंने आपको एक पॉट में जब हम गार्डनिंग करते हैं करते हैं तो एक सेंट जो होती है इसको रखना बहुत ज़रूरी है, यानी कि आपको ट्वेंटी परसेंट रखनी है। देखिए मैं मेरा पॉट रेडी कर चुकी हूँ, थोड़ा एक सैंपल पीस के लिए मैंने आपको दिखाया। और मैंने जो अपनी मिट्टी में ये कोकोपीट है, इस तरीके की कोकोपीट का ही पूरी तरह से इस्तेमाल किया है। इसे इसको इस्तेमाल मैंने करके अपनी सॉइल प्रिपरेशन किया है।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है अपना प्लांट तो लगा दिया क्योंकि इतनी ज़्यादा बारिश हो गई थी। दो तीन दिन मैं जब पॉट रेडी करने के बाद मैं शूट नहीं कर पाई थी तो मुझे प्लांट लगाना पड़ा क्योंकि प्लांट ख़राब हो जाते हैं। तो देखिए इसमें जो है मैंने इसका जो लगाने का वो सिंपल सा मेथड है। आपने जैसे कि पॉट लिया है, देखिए सबसे पहले एक चीज़ फर्स्ट ऑफ तो मैं आपको एक बिल्कुल क्लियर कर देती हूँ। देखिए जैसे ग्राफ्टेड प्लांट है हमारा, एयर लेयरिंग के प्लांट में इस तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जब आपका ये ग्राफ्टेड प्लांट हो इस तरीके से, तो इस प्लांट, इस हिस्से को आपको मिट्टी से देखिए जैसे कि ऊंचा रखना है, यानी कि मिट्टी इस पर कवर नहीं होनी चाहिए, वरना क्या होगा आपका प्लांट ख़राब हो जाएगा, इस पर फंगस लग जाएगी। और इसको देखिए टाइम टू टाइम जो होता है इसे निकालना भी होता है, यानी कि जब हमारा प्लांट अच्छी ग्रोथ कर जाएगा, अच्छा सब कुछ कर जाएगा, तब उसके बाद हम इसे रिमूव करते हैं। जब भी हम पौधे को लगाते हैं तो एक गड्ढा कर लेते हैं, जैसे कि ज़मीन में सेम प्रोसेस करते हैं। हमको जैसे ये प्रोसेस हम गमले में कर रहे हैं, ज़मीन में भी करना है। आपको एक गड्ढा बनाना है, उसके बाद अपने प्लांट को इसके अंदर लगा देते हैं। देखिए मेरा जो प्लांट था बिल्कुल सॉइल बिल्कुल ठीक थी, मुझे उसको रिमूव करने की ज़रूरत नहीं थी। हाँ, अगर आपका रेड सॉइल में प्लांट आता है तो मैंने शॉर्ट वीडियो भी काफ़ी सारे अपलोड किए, उसे आपको देखिए अक्सर लोग क्या करते हैं कि जो मिट्टी होती है प्लांट के चारों तरफ की उसको खुरच के निकालते हैं, वो गलती आप ना करें, उसे थोड़ी सी देर के लिए पानी में रखते हैं। क्योंकि गार्डनिंग अगर मैं ये कहूँ तो एक पेशेंस का दूसरा नाम है। अगर आपने जल्दबाजी की, अक्सर लोगों के कमेंट्स आते हैं उनके प्लांट ख़राब हो गए या कुछ लगाने के कुछ दिनों बाद मर गए, उसका एक कारण ये भी होता है कि जब हम मिट्टी को खुरच खुरच के निकालते हैं तो उसका रूट जो होता है, तो देखिए आप नई जगह पर उसे शिफ्ट कर रहे हैं वो डैमेज हो जाता है, तो इसलिए आप उसके साथ ज़्यादा छेड़खानी ना करें। रेड सॉइल है, अगर आपको थोड़ी सी सॉइल है आप उसे काम चल जाएगा, आप लगाएंगे तो अभी कोई दिक्कत नहीं होगी इतनी ज़्यादा, लेकिन रेड सॉइल है तो उसे आप रिमूव कर दें। उसके बाद देखिए मैंने जो है ये पूरा जो मिक्सचर था इसके अंदर एक बार रेडी कर दिया था और इस तरीके से अपने प्लांट को लगाया। कुछ चीज़ें देखिए और भी हैं, जैसे कि जब भी आप टेरेस गार्डनिंग, देखिए कल एक्चुअल में अचानक बहुत, देखिए इस समय जो बारिश हो रही है उसकी हम लोग इतनी कल्पना भी नहीं कर रहे थे। मैंने कल इस प्लांट को लगा दिया था और लगाने के तुरंत बाद सबसे पहले मैंने इसे सपोर्टिंग सिस्टम दिया। जब भी आप गार्डनिंग करते हैं इस तरीके से टेरेस गार्डनिंग में इंपॉर्टेंट काम है, मैं तो कह रही हूँ ज़मीन में भी अगर आपने प्लांट लगाए स्टार्टिंग में आपको एक सपोर्ट सिस्टम देना पड़ता है, क्योंकि देखिए रात को इतनी आंधी इतनी बारिश ओले आए कि मेरा भी हालांकि गार्डन में काफ़ी नुकसान हुआ है प्लांट्स को, लेकिन इस तरीके का नया प्लांट मेरा सेफ बच गया क्योंकि इसे एक सपोर्ट था। टेरेस पर आपको एक सपोर्ट हमेशा अपने प्लांट को जो है देना पड़ेगा। आंवले का जो प्लांट है गमले में बहुत आसानी से लग जाता है। मैं इसके जितने भी वीडियोस होंगे आपके साथ शेयर करूंगी। और देखिए एक चीज़ और भी है, लगाने के बाद जैसे कि हमने इस प्लांट को लगा दिया, लगाने के तुरंत बाद जो है पौधे को आपको सेमी शेड में रखना है। देखिए जैसे कि सामने मेरे उस जगह पर मैंने अभी कुछ पौधे रिसेंटली लगाए थे, तो वहाँ पर सेमी, वहाँ पर मेरी इतनी ज़्यादा धूप नहीं आती है, तो हमेशा फुल सनलाइट में प्लांट को नहीं रखना है। पाँच से छः दिन, देखिए अभी तो बारिश हो रही है तो आप रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पाँच से छः दिन तक आप उसे सेमी शेड में रखिए। जब आपको लगने लगा हाँ आपका प्लांट थोड़ा सा सर्वाइव कर गया है, उसके बाद उसे फुल सनलाइट में लेकर आइए।
आंवले का पौधा एक ऐसा पौधा है जिसे एक तो देखिए कोई भी Fruit plant, मैं आंवले की ही बात नहीं करी, किसी भी Fruit plant को लगाइए, अगर आपके पॉट में पानी भरा तो आपका कोई भी प्लांट हो ख़राब हो जाएगा। और इसकी मिट्टी देखिए जब तक हमारा प्लांट लगा हुआ है मॉइस्ट रहनी चाहिए, इसे इसकी जो मिट्टी बिल्कुल सूखनी नहीं चाहिए। हालांकि अभी इतनी जल्दी जो है मिट्टी सूखती भी नहीं है, लेकिन कई लोग क्या करते हैं कि पानी बार बार देंगे। जैसे कि अब मेरे इसके अंदर इतना पानी है, जब मिट्टी मुझे लगने लगे कि हल्की सी भी अगर आपको लगे तभी आपको पानी देना। अगर आप इस समय बार बार वाटरिंग करेंगे तो इसकी रूट्स जो है गल जाएंगी। देखिए मैं ज़्यादातर इसमें इस वीडियो में आपके साथ टिप्स ही फॉलो कर रही हूँ, क्योंकि मैंने 48 जो है Fruit plant लगा दी, उन सब के साथ सारा कुछ आपके साथ शेयर करती हुई किस तरीके से रूट बाउंड को हटाना है और सारा प्रोसेस भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये आंवले का पौधा है तो इसके बारे में मैं छोटी छोटी चीज़ें ही आपको बता रही हूँ कि इनका ध्यान रखना है। इसे आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर छः से सात घंटे की मिनिमम धूप आए, तभी आपका आंवले का पौधा लगेगा, यानी कि आप उसमें से फ्रूट ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें। और दूसरे एक सबसे इम्पोर्टेंट काम, हमारा प्लांट जैसे कि मैंने इसको लगाया और उसके बाद क्या होता है, जनरली ये कई बार होता है डेड भी हो जाता है। तो एक इम्पॉर्टेंट fertilizer जो मैं हर वीडियो में शेयर करती हूँ उसे आप ज़रूर दीजिए। लगान, जैसे कि हमने प्लांट को लगा दिया, ये सारा काम मैं कर चुकी हूँ क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो गई थी तो मुझे जल्दबाजी में ये सारा काम करना पड़ा। जब भी आप प्लांट लगा रहे हैं तो एक एप्सम सॉल्ट आता है, मैंने हमेशा आपको वीडियो में बोलती भी हूँ कि अगर गार्डनिंग के शौकीन है तो एप्सम सॉल्ट को ज़रूर रखिए। इस एप्सम सॉल्ट को आप लीजिए और एक लीटर आपको पानी लेना है, आधा चम्मच ही ले लीजिए, चाहे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा ले लीजिए। ये देख लीजिए आपका पॉट का साइज़ क्या है। अगर आपका पॉट छोटा है, आप छोटे गमले में लगा रहे हैं तो आप आधा चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना आप आधा से थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे जब पानी के अंदर डालेंगे तो ये पानी के अंदर पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाता है और उसकी एक वाटरिंग अपने प्लांट को कर दीजिए। जब आप पहली बार, जैसे कि हम पानी देते हैं, जब भी कोई प्लांट लगाते हैं तो हम पानी देते हैं प्लांट को, तो एक वाटरिंग जो है एप्सम सॉल्ट की आप कर दीजिए, फिर निश्चिंत हो जाइए आपका प्लांट जो शॉकिंग में आता है। क्या होता है, मैं एक जगह से दूसरी जगह जब अपने प्लांट को लेकर आते हैं तो वो शॉकिंग में आता है, तो इस प्रोसेस को करने से वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और अपने प्लांट को बस थोड़े से दिनों के लिए थोड़ा सा सेमी शेड कर दीजिए। अंधेरे में नहीं रखना है, सेमी शेड में रखना है, जहाँ डायरेक्ट सनलाइट उस पर ना पड़े पूरे दिन की। तो इस तरीके से देखिए आजकल मौसम इतना ख़राब हो रहा है, वीडियो में लाइट बार बार कम हो जाती है। अपने प्लांट को इस तरीके से लगाएंगे तो बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। जब भी पहली वाटरिंग करें, डीप वाटरिंग करें, यानी कि ड्रेनेज होल से पानी बाहर आ जाए। उसके बाद एक चीज़ और भी है, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं, जैसे कि मैंने इसे fertilizer दे दिया, आप देख रहे हैं कि अच्छी क्वांटिटी में मैंने जो इसको fertilizer दिया है। इसके बाद इसे fertilizer कब देना है, देखिए ये बहुत दो महीने तो इसे कोई भी fertilizer आप प्लीज़ ना दें। अगर आपने इसे जल्दी जल्दी fertilizer दिया तो क्या होगा, ओवर ईटिंग जैसे हम कहते हैं कि वो नुकसानदेह होती है, ऐसे ही प्लांट के लिए भी हमने इतने सफिशिएंट fertilizer इसको दिए हैं जो हम इसमें सारा कुछ देते हैं, सीवीड आता है, इसमें सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी आ जाते हैं और मिट्टी हमारी नई है तो प्लांट को ज़रूरत नहीं होती है।
तो ये सारा कुछ है। आंवले का पौधा आप गमले में लगाइए। जो भी अपडेट्स होंगे मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.